अलो फ्रेंड गुडीवनिंग सब कैसे फ्रेंड मेरी चैनल पर आप सब का स्वागत है फ्रेंड आज मैंने जो कटिंग किया था येडिन निमका वह में लगाने जा रही हूं शूख गए तीन दिन हो गए आज तो मैं रेट में लगा रही हूं ये सब कटिंग देखे नीचे से सुक गया है पोरा तभी लगा सकते हैं फ्रेंच नहीं लगा सकते जो इसके पिले पते हो निकाल दूंगी मैं लगाया था साप पावडर रखा था अब नीचे से बराबर अच्छे से सुख गया है तो अभी में लगा रही हुँ की जो पते खराब हो गए वो निकाल दुंगे तीन दिन हो गया है तो में लगा रही हुँ फ्रेंद छोटे छोटे मैंने प्लास्टिक के डिस्पोजेबल कप आते हैं उसमें लगा रही हूं रेत में मेरे पास ऐसे डिस्पोजेबल कप है देखे इसमें मैंने नीचे नेट रखा है और रेत लगा दी है इसमें दोके इसमें मैंने बिगो दी थी ती रेत और दोकर इसमें ही दो इसमें वल बड़ा किया है मेने बहुती ताकि इसमें पानी ना रहे देखिए सब में वल कर लिया है इसमें पड़े है धोये है मेने देखिए बड़े बड़े वल कर लिये है और इसमें रेत है नीचे एक छोटा समें नेट का टुकड़ा रख देती हूं प्रें ताकि इसमें पानी रेत न बाहर जा इसलिए देखें इसे रेत को मैंने इसमें दोया है इसे कर देंगे तो अच्छे से रह जाएंगे और इसमें हम लगा देंगे डेने का कटिंग तो बाद में हम लगाएंगे मरिया है मिटी में ठोड़ी मिटी ठोड़ी रेत इसे करके हम इसकी मिटी बनाएंगे और इसमें लगा देंगे जब लग जाएगा तो हम ट्रासफर कर लेंगे गुश्रे गमले में शेलो पोट में हम रख देंगे अभी तो मैं इसी में कर रही हूं लगा रही हूं जो हम कटिंग लगाते हैं छोटे-छोटे कप में अमारी यह इसी रेत मेलती नहीं है पर कंट्रक्शन का काम चल रहा है तो वहां से लाई हूं में तो इसी में छोट इसी नेट का टुकड़ा लगा रही हूं में ताकि रेत बाहर चली ना जाए तो बढ़ा है तो रेत चली जाएगी और पानी तो में दालूंगी तो पानी नहीं रहेगा इसमें पानी निकल जाएगा निचे नेट लगाई है तो पानी भी नहीं रहेगा देखे इसे सब में ने कब बर लिए है और सब के में पत्ते निकालने है जो मुर्जा गय पत्ते तीन दिन से पड़ा है जो खराब हो गए वो पत्ते ही निकालूंगी और एसे में लगा दूँगी फिर इसमें में साथ पाउडर का पानी दे दूँगी वस एसे ही लगाना है प्रेंड एडेनियम को अच्छे से लग जाएगा देखे रेत में अच्छा रहेगा प्रेंड रेत में लगाएंगे न तो दिखें इसमें दी ने लगा रही हूँ इसमें लगा दो इसमें लगा दूँगी प्रेंड तबयत खराब है पर यह काम तो करना ही है प्रेंड क्या करें गार्डन में गार्डन के हम बेठे हैं तो करना पड़ता है ने पड़ी रे तो डाल दू इसमें लगा दिया तो ऐसे ही सब में लगा रहे हूं देखिए तोड़ी और में रेट डाल देखिए थोड़ा कम है देखिए इसमें भी में एसे ही लगा रहे हैं तो सब अच्छे से लगा देखिए जाएंगे कोई भी पोदा आप इसे कप में लगा सकते हैं अभी सीजन है तो रेट में लगाए आपको कोकोपीट हो आपके पास तो कोकोपीट में भी लगा सकते हैं और छाओं में रख देना है इन सब को कहीं बार रखना नहीं है दूप में दूप में नहीं रखना है इंसे सोरी प्रेन खासी हो रही है मुझे ख़ड़ा में से वोल करना पड़ीगा बिल्ली रहना जम गया है मैं एसे ही प्रेन हर साल करती हूँ और पोदे बना लेती हूँ इन सबको फिर में छाओं में रखके अच्छे से दो तीन दिन बाद पानी दे दूँगी अभी में साप पाउडर का पानी दूँगी फ्रेन सबको ताकि इसमें कोई फंगस ना लगे यह मैंने रेत तो ही हुई है इसमें भीगो दी थी मैंने दिखे और यह से में लगागा बहुत ही अच्छे से लग जाएगा प्रेश पिले नेट का टुकड़ा छोटा सा डाल दूँग और रेत डाल दूँग मेरे पोजे भी पड़े यहां जो मैंने कटिंग लगाया था साथ में वो भी पड़े है चोटी बड़ी सब कटिंग में इसमें लगानी है तो देखिए फेंड एसे ही लगा दीजिए आप भी एसे एक अप में और छाम में रख दीजिए तूप अभी नहीं देना है अड़ों से फोड़ी ग्रोध हो जाए बाद में आप दूप में निकाल लेए है अच्छे से एक दो पतते नहीं आ जाई यह इतने पतते थोटे निकले निकल जाए तो आप दूप में रख दीजिए अच्छे से आपका एडेनियम ग्रोथ करेगा अब इसमें में साप पापडर का पानी दे दूगी रेत गिली है फिर भी थोड़ा-थोड़ा में साप पापडर गुल के सबको थोड़ा-थोड़ा दे दूगी ताकि इसमें कोई फंगस ना लगे क्योंकि एडेनियम में फंगस जल्दी लग जाता है तो खड़ाब हो जाता है और पानी बहुत देना नहीं है ये रेक पूरा सुख जाए थोड़ा गिला रहे एक दम सुखना नहीं है थोड़ा गिला रहे तो पानी देना है क्योंकि एक कटिंग है तो पानी तो देना ही पड़ेगा बहुत सुखाना नहीं बड़े एडेनियम है उसमें मैं पानी एक दिन छोड़के एक दिन देती हूं दर्मियों में रोज देती हूं तो फ्रेंड इसे रोज नहीं सुखाना नहीं है बिल्कुल इसकी रेच सुखनी नहीं चाहिए क्योंकि एक कटिंग है ना सुखेगी तो यह कटिंग खराब हो जा तो बाई फ्रेंड मेरा वीडियो देखिए जरूर बाई देखिए मैंने लगा दिये इसे थर्मोकॉल के बोक्स में मैंने सेट करके रख दिया है सब पोधों को देखिए मैं चाह में रख दूंगी यह सब और सुखने नहीं दूंगी फ्रेंड इसे मैं अभी पानी दे झाला है